गर्मियों की छुट्टियाँ आ चुकी हैं, मई का महीना स्टार्ट हो चुका है, बच्चों के एग्ज़ाम्स भी हो चुके हैं और बच्चे नई सेशंस में, नई क्लास में भी आ चुके हैं। तो ये एक ऐसा टाइम है जिसमें आप अपनी छुट्टियाँ एंजॉय कर रहे हैं। तो अगर आप इस वीडियो के पास आ चुके हैं, अगर ये वीडियो आप तक पहुँच चुकी है तो इसको ज़रूर एंड तक ज़रूर देखना इस सेशन को। आज जो भी बात करने वाला हूँ वो दिल की बात करने वाला हूँ, अनफिल्टर्ड, अनस्क्रिप्टेड, कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जो आपको और हमें पता है। कुछ प्रॉब्लम्स हैं हमारे सिस्टम में, एजुकेशन सिस्टम में, और बहुत लोग बहुत तरीके से बातें करते हैं एजुकेशन सिस्टम के बारे में, लेकिन एक ऐसा मुद्दा है जो जिसके ऊपर आज मैं स्पेसिफिकली बात करना चाहता हूँ और मैं आप लोगों को भी अवेयर करना चाहता हूँ उस बात से। सो, दोस्तों, आप में से हो सकता है बहुत सारे लोगों को ये बात अच्छी ना लगे, लेकिन आज हम बात करने वाले हैं फेलियर की। जी हाँ, और फेलियर की बात शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि मैं क्या करता हूँ। Basically I am the founder and director of my company which is Retina Pics L L P. हमारी जो कंपनी है वो फोटोग्राफी प्रोडक्ट्स में डील करती है और मैंने इस कंपनी को फाइंड आउट किया है। उससे पहले मैंने एम बी ए भी किया है, प्लस मैंने बी टेक इंजीनियरिंग भी करी है। Now I am running my own business, और अपना बिज़नेस रन करने का जो मुझे एक्सपीरियंस मिला वो मुझे <laughs> अभी किसी भी किताब से नहीं मिला। खैर वो एक टॉपिक अलग है, लेकिन ये आज मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि बच्चों के एग्ज़ाम्स हो चुके हैं। ये वीडियो पेरेंट्स के लिए भी है, बच्चों के लिए भी। अगर बच्चे देख रहे हैं तो पहले खुद समझें, फिर उसके बाद अपने पेरेंट्स को भी दिखाएं, और अगर पेरेंट्स देख रहे हैं तो आगे आने वाले समय के लिए तैयार हो जाएं और अपने बच्चों को बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से ट्रीट करें, उन्हें मोटिवेट करें ताकि वो आगे अपनी लाइफ में अच्छा कर पाएँ। जो भी रिज़ल्ट हो, जैसा भी हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और अगर आप किसी न किसी बात से कम Marks आने की वजह से या किसी भी चीज़ से डीमोटिवेटेड हैं तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। Life is beyond marks and beyond the books basically, ये मेरा मानना है। जो भी चीज़ें तजुर्बे से आपको सीखने में मिलती हैं वो आपको किताब से कभी नहीं देखने को मिल सकती, और जो चीज़ें आप किताब से पढ़ते हैं अगर आप उनसे कुछ सीख सकें और अपनी ज़िंदगी में उतार सकें तो वो अगर आपको बेनिफिट कर रहा है तो वो भी एक अच्छी बात है, राइट। इस बार का भी अब जैसे जो लोग नए सेशंस में आ चुके हैं, नई क्लास में आ चुके हैं, नई तैयारी के साथ आ चुके हैं, आ, उनके लिए तो मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप लोगों ने बहुत अच्छा किया है। और जो लोग कहीं ना कहीं सेट बैक को अभी इस समय पे फेस कर रहे हैं ना, तो उन लोगों के लिए स्पेसिफिकली वीडियो है। बेसिकली आप <laughs> ऑनलाइन देखेंगे, यूट्यूब पे देखेंगे तो आपको बहुत सारे ऐसे मोटिवेशनल सेशंस मिल जाएंगे, बहुत सारी ऐसी मोटिवेशनल वीडियोस मिल जाएंगी जो आपको कहते हैं नहीं कोई बात नहीं, you know you can do it, you can do it again. बहुत अच्छी बात है। मोटिवेट करने की इस समय पे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जो लोग इस समय हताश हैं बेचारे, जिन लोगों ने बहुत मेहनत करी लेकिन फिर भी उनको उतना रिजल्ट नहीं मिल पाया, तो उन लोगों के लिए आज मैं स्पेसिफिकली ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि येस, उसका कुछ रीज़न आपके एफर्ट्स भी हो सकते हैं, और हो सकता है कि आपने बहुत सारा एफर्ट लगाया हो लेकिन उसका आपको उतना रिजल्ट नहीं मिला है, इसलिए आप अभी थोड़े बहुत डीमोटिवेटेड फील कर रहे हो। इस वीडियो में मेरा मकसद ये है कि मैं आपको अपने तजुर्बे से, अपने एक्सपीरियंस से कुछ ऐसी चीज़ें बताऊँ जिसके बारे में आपको अभी पता नहीं है, आप सिर्फ अपने आप को सोच रहे हो कि, और हो सकता है आपके पेरेंट्स, रिलेटिव्स, आपके मार्क्स किसी से कम रह गए तो आपका कंपैरिजन वगैरह हो रहा है, बहुत चीज़ें हो रही हैं। और यूजुअली ये हम अपने भारत देश में हम लोग you know comparisons वगैरह करते हैं, रिलेटिव्स भी, फैमिलीज़ भी, और हमें बहुत सारा ऊपर से प्रेशर होता है। पढ़ाई के प्रेशर के साथ साथ हमें ये भी प्रेशर होता है पीछे से कि अगर हमारे जो मार्क्स हैं वो अगर किसी हमारे कंपैरिजन से अगर हमारे कम रह गए तो हमारी इज़्ज़त का क्या होगा, और बहुत सारी ऐसी बातें करते हैं लोग, तो उसकी वजह से भी बहुत सारा प्रेशर होता है। तो अभी इस समय पे जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो पहले उन चीज़ों को अपने माइंड से एक बार क्लियर कीजिए और जो मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ वो एक बार समझने की कोशिश कीजिए कि ये फेलियर होता क्यों है। अगर आप किसी भी सब्जेक्ट में या फिर अगर किसी भी you know subject में या किसी भी चीज़ में अगर आपको एक सेटबैक फील हुआ है कि भाई आप जो भी सेशन में हो, नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ या कोई से भी क्लास में हो, अगर आप वो देख रहे हैं या इवन आपके पेरेंट्स भी देख रहे हैं, तो पहली बात आप ये समझो कि जो स्कूल है वो एक, हम कहते हैं विद्या का मंदिर है। बच्चा जो है वो पहला कदम अपने घर पे रखता है जब चलने की कोशिश करता है, और दूसरा कदम वो स्कूल में रखता है जहाँ पे उसकी एंट्री होती है, लाइफ की शुरुआत वहीं से होती है। और ये जो स्कूल्स हैं basically these are in two types of categories. पहला ये है कि आपका एक प्राइवेट स्कूल है और दूसरा है आपका एक गवर्नमेंट स्कूल है, ठीक है। दोनों का अपना एक बहुत बड़ा डिफरेंस है दोनों के अंदर। एक स्कूल है जिसको गवर्नमेंट रन कर रही है, जिसमें जो टीचर्स हैं वो सारे गवर्नमेंट की तरफ से एम्प्लॉयड हैं, और गवर्नमेंट ने उन्हें एम्प्लॉय करने से पहले कुछ ना कुछ तो you know एक, हम कहते हैं ना हमें सरकारी नौकरी चाहिए, तो कुछ ना कुछ तो एक सेट ऑफ रूल्स बनाए होंगे ना जिनको क्रॉस करके क्वालिफाई करके वो टीचर वहाँ तक पहुँचा होगा। और दूसरी चीज़ ये है कि अब आ जाते हैं हमारे प्राइवेट स्कूल की तरफ, तो private school is a private organisation, वो एक बिज़नेस है, राइट। और वो बिज़नेस बहुत चीज़ों से चलता है। You know सबसे पहली बात तो ये है कि आप अपने स्कूल की जो फ़ीस दे रहे हैं वो किसी गवर्नमेंट स्कूल को नहीं दे रहे हैं, वो एक प्राइवेट स्कूल को अगर आप दे रहे हैं तो आप जैसे जितने भी बच्चे हैं उस स्कूल के अंदर बारह सौ पंद्रह सौ जितने भी बच्चे हैं वो सारे अपनी फ़ीस दे रहे हैं आ, उस स्कूल के अंदर, तो फंडिंग सारी इकट्ठी होकर के एक स्कूल के अंदर आ रही है, जिससे स्कूल की you know सारे ऑपरेशंस रन हो रहे हैं, टीचर्स की सैलरियाँ हो रही हैं, बाकी सारे बहुत सारे खर्चे होते हैं, ऑपरेशनल मेंटेनेंस वो हो रहा है, उसके बाद स्कूल अपना प्रॉफिट भी बचा रहा है, प्लस उसको you know other sources से भी फंडिंग मिलती है। तो इस तरीके से ऑर्गेनाइजेशन रन करती है। आ, तो ये अपने आप में एक अलग मुद्दा है। तो अगर आपको ये सोचना पड़ेगा कि पहले तो आप ये क्लैरिफाई कीजिए कि आप कहाँ पर हैं इस समय, एक प्राइवेट स्कूल में हैं या फिर एक गवर्नमेंट स्कूल में। अब गवर्नमेंट स्कूल के अपने एक अलग चैलेंजेस होते हैं, एक प्राइवेट स्कूल के अपने अलग चैलेंजेस होते हैं। तो अभी मैं बात कर लेता हूँ प्राइवेट स्कूल के बारे में, क्योंकि प्राइवेट स्कूल में मैं खुद भी पढ़ा हूँ और वहाँ पर क्या होता है या फिर वहाँ पर क्या सेटबैक्स हैं या फिर वहाँ पर क्या डिफ़िकल्टीज़ हैं जिसकी वजह से स्टूडेंट्स हैं कितनी भी मेहनत करें उसके मार्क्स कम आने का रीज़न क्या है, कुछ उन मुद्दों पर बात कर लेते हैं। तो इसलिए आपको हताश होने की ज़्यादा ज़रूरत है नहीं।
अब सबसे पहला सिनारियो तो ये समझ लेते हैं कि अगर आपने बहुत ज़्यादा मेहनत करी है, आपने बहुत ज़्यादा you know लिखा पढ़ी करी, बहुत आपने ओवर द ईयर मेहनत करी और आपने वो आपको बेसिकली तीन घंटे का टाइम मिलता है एक पेपर को करने के लिए, एक एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए और उस एग्ज़ाम में आपके दिमाग में जो भी है पिछले एक साल में जो आपने सीखा है, समझा है, वो आपको तीन घंटे के अंदर उस पेपर पे निकालना है। तो सबसे पहली बात है कि आप पूरे साल की नॉलेज जितना भी आपने समझा उसमें से आपने जितना भी किया, <clears throat> आपको एक पर्टिकुलर टाइम मिल रहा है सिर्फ तीन घंटे का उसको एक पेपर में लिखने के लिए। अब सबसे पहली बात तो ये है कि हर एक की जो राइटिंग की स्पीड होती है वो अलग-अलग होती है, है ना। किसी की कम होती है, किसी की ज़्यादा होती है, कोई फास्ट लिखता है, कोई स्लो लिखता है। पहला पहला तो ये चीज़ है। दूसरी चीज़ है हर एक की हैंड राइटिंग अलग-अलग होती है, है ना, उससे भी फ़र्क पड़ता है। तीसरी चीज़ ये फ़र्क फ़र्क पड़ता है कि जो जितने भी हमारे एग्ज़ाम के अंदर जो भी एक क्वेश्चन पेपर के अंदर जितने भी क्वेश्चंस आए हैं टोटल, ठीक है, आपने सबके आंसर कर दिए, मान लिया आपने हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस के आंसर कर दिए। अब कितने you know marks के क्वेश्चन में आपको कितने वर्ड्स का आंसर लिखना है वो भी बहुत मैटर करता है। हो सकता है किसी ने एक दो नंबर के क्वेश्चन में बहुत राम कहानी लिख दी हो, बहुत ज़्यादा लिख दी हो, और हो सकता है जो you know बड़े नंबर का जो क्वेश्चन है, जैसे मान लो दस पंद्रह मार्क्स का, तो उसमें आपने थोड़ा सा कम कंटेंट लिखा हो, तो यहाँ पे कंटेंट और वर्ड्स की भी you know वो चीज़ें मैटर करती हैं। प्लस आपने अपनी तरफ से, अब मान लो आपने सब कुछ कर दिया, आपने अपनी तरफ से एग्ज़ाम अच्छा कर दिया, सब कुछ कर दिया, आपने पीयर्स का भी देख लिया, जब हम एग्ज़ाम रूम से बाहर निकलते हैं क्वेश्चन करने के बाद, यानी question papers you know exam answer sheet को सबमिट करने के बाद, तो हम उसके बाद भी थोड़ा सा नर्वस हो जाते हैं, अरे यार उसने तो कहीं सही नहीं लिख दिया, क्योंकि आप एक स्टूडेंट से पूछ रहे हो। सबसे पहली बात तो ये कि आपकी नर्वसनेस एक तो उस पॉइंट पे ख़त्म हो जानी चाहिए कि आपकी क्लास का टॉपर है, उसने अपनी एक जगह बना ली है कि भाई मैं तो टॉपर हूँ, इसका मतलब वो जो भी कर रहा है वो सही कर रहा है। हो सकता है वो आपको सही ना बताए, गलत बता दे, तो आप उससे भी नर्वस हो रहे हो, है ना। <laughs> तो एक ये पॉइंट होता है। तो इसलिए आपको पहली बात तो जो आपने कर दिया वो कर दिया, वो फाइनल है, वो सबमिट कर दिया आपने, ठीक है। अब उसके बाद जो रिजल्ट है वो बाद में आएगा। यानी पहली चीज़ तो यही है कि जो आप अपना बेस्ट कर सकते हो आपने दिया, आपने किया, आपने सबमिट किया कुछ आंसर शीट, और आपका काम वहाँ पे ख़त्म हो गया। जब आपने अपना काम कर दिया तो अब वो रिज़ल्ट आना बाद की बात है। अब बात करते हैं ये रिज़ल्ट कैसे आता है। हम सोच रहे हैं कि हम, हम अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं, हम लोग हमने अपना ऑलरेडी हंड्रेड परसेंट दे दिया, तो हमें लगता है कि अब जो भी रिज़ल्ट आएगा वो बिल्कुल ही बराबर है कि जितना हमने इनपुट दिया उसी का एग्जैक्ट रिज़ल्ट हमें मिलने वाला है। लेकिन ऐसा नहीं होता। हमने अपनी तरफ से तो हंड्रेड परसेंट दिया, ठीक है, हमें भी पता है कि हमने हमारा एग्ज़ाम अच्छा गया या बुरा गया, हमें कितने क्वेश्चंस में आंसर देने में हमें कॉन्फिडेंस था और कितने में नहीं था। अब मान लीजिए उसमें भी होता क्या है, एग्ज़ाम्स में नंबर्स क्यों कम आते हैं, क्यों? क्योंकि आपने जो भी पढ़ा और जो भी आंसर शीट में लिखा, कहीं ना कहीं उसमें ग्रामेटिकल मिस्टेक्स भी हो सकती हैं, ठीक है, और क्या नाम है उसकी लेंथ भी शॉर्ट हो सकती है, शॉर्ट भी हो सकती है, ज़्यादा भी हो सकती है। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो आपकी आंसर शीट को चेक कर रहा है पर्सन, उसकी अंडरस्टैंडिंग क्या है, उसे क्या समझ में आ रहा है, जो आपने लिखा है क्या वो उसे समझ में आ रहा है, तभी तो वो मार्क्स देगा, क्योंकि मार्क्स तो आपको कोई ना कोई टीचर ही दे रहा है ना। अब मान लीजिए जो बोर्ड एग्ज़ाम्स होते हैं, मैं कहता हूँ कि बोर्ड एग्ज़ाम्स ज़्यादा बेटर क्यों होते हैं और you know जो स्कूल के जो इंटरनल एग्ज़ाम्स होते हैं वो मेरे को क्यों नहीं अच्छे लगते हैं, मैं क्यों उनके फेवर में नहीं रहता हूँ ज़्यादा, क्योंकि बायस होने के चांसेस यहाँ पर बोर्ड एग्ज़ाम्स में सबसे कम होते हैं, क्योंकि जो एग्जामिनर आपका जो क्वेश्चन चेक कर रहा है, राइट, जो आपकी you know answer sheet को जो चेक कर रहा है, वो आपको पर्सनली नहीं जानता है कि आप कौन हो, आपका बिहेवियर ओवर द ईयर आपके स्कूल में कैसा था, या आप किस तरीके के स्टूडेंट हो, आप टॉपर रह चुके हो या फिर आप एवरेज स्टूडेंट हो, उसको कुछ नहीं पता आपके बारे में, कोई एबीसीडी नहीं पता, उसको सिर्फ इतना पता है ये स्टूडेंट की आंसर शीट आई है, इसका नाम ये है, इसका रोल नंबर ये है, ये उस क्लास का स्टूडेंट है और उसने पेपर दिया। जो भी गाइडलाइंस आई होती है सीबीएसई की तरफ से और जो भी you know professional वहाँ पे बिठाया जाता है पेपर चेक करने के लिए, तो उसका काम है जितना हो सके फेयर तरीके से you know marks को प्रोवाइड करना। ऑन दी अदर हैंड अगर हम प्राइवेट स्कूल्स में बात करें तो मेरा अपना खुद का एक पर्सनल एक्सपीरियंस है कि मेरे एग्ज़ाम में जो ओवर द ईयर जो मार्क्स मेरे अपने प्राइवेट स्कूल में आते थे और जो मेरे मार्क्स कंपैरेटिवली बोर्ड एग्ज़ाम में आए, उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क था, पंद्रह से बीस परसेंट का फ़र्क था, और वो बीस परसेंट मेरे ज़्यादा आए थे बोर्ड एग्जाम्स में एज़ कंपेयर टू स्कूल के इंटरनल मार्क्स। अब उसका रीज़न क्या था तो मुझे भी नहीं पता कि मैंने अपने स्कूल के टीचर्स का क्या बिगाड़ा था क्या नहीं बिगाड़ा था। मैं लिखता तो जैसे मैंने एग्ज़ाम, हम कोई अलग थोड़ी ना हो गए, जैसे हमने बोर्ड एग्ज़ाम की तैयारी करी, जैसे बोर्ड में हमने एग्ज़ाम दिया, वैसे ही हमने स्कूल के इंटरनल एग्ज़ाम्स के लिए भी दिया, प्री बोर्ड दिए, सारे you know unit sessions दिए, लेकिन उसमें मार्क्स कम रह जाते थे। अब कम रहने का मतलब ये भी था कि जो कुछ टीचर्स थे you know वो या तो हमारी तैयारी उस लेवल की भी नहीं होती थी। सो बेसिकली मैं आपको बता दूं, मैंने ऑलरेडी एक एक्सपेरिमेंट किया था, आ, जो जिस सब्जेक्ट में मैं बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, मैंने उसमें बहुत ही ज़्यादा मेहनत करी थी और उसकी उस किताब की एक एक चीज़ के बारे में मुझे पता था। ये बात क्लास ट्वेल्थ की है और उसमें प्री बोर्ड्स में किसी एक सब्जेक्ट में बहुत कम मार्क्स आते थे लोगों के, तो मैंने उसकी तैयारी मतलब सबसे ज़्यादा की थी, उसमें मैं अच्छा भी था और मैंने अपनी तरफ से पूरी मेहनत करी थी। और मैंने ये सोचा था कि अगर मेरे चार में भी, चार सब्जेक्ट में भी कम आ रहे हैं, लेकिन इस सब्जेक्ट की मैंने पूरी तैयारी कर रखी है, क्योंकि उसमें कोई डर तो था नहीं कि भाई आपको कोई you know detain कर देगा, कुछ कर देगा। मैं कहा बोर्ड एग्जाम तो अभी आने वाले हैं ना, अभी आएंगे तब उसमें तो हम लोग परफॉर्म कर ही देंगे। लेकिन मैं ये देखना चाहता था कि क्या मेरा स्कूल की जो चेकिंग हो रही है ये बायस तरीके से हो रही है या फिर ये जेन्युइन तरीके से हो रही है या फिर क्या सीन है। तो टॉपर से भी ज़्यादा मैंने सारा का सारा फोकस एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे लगा दिया, क्योंकि हमें तो ये होता है ना कि हमें तो सारे सब्जेक्ट पढ़ने और सब में पास होना है। मैंने कहा सबका मुझे पता है इतना हो जाएगा कि मैं पास हो जाऊंगा, लेकिन एक ये वाला सब्जेक्ट है, इस पर पूरी मेहनत लगाता हूँ और मैंने पूरी मेहनत लगाई और उसमें सारे के सारे आंसर्स मैंने ए टू जेड बिल्कुल मतलब अपने एंड से जितना कर सकता था बिल्कुल बेस्ट दिया था। इवन उसके बावजूद भी जो क्लास का जो टॉपर था उसके मार्क्स मेरे से पंद्रह से बीस नंबर ज़्यादा रखे थे टीचर ने और मेरे उससे कम रखे थे। अब ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि मैंने उस सब्जेक्ट की एक एक किताब, एक एक you know point को you know मैंने ए टू जेड पूरा हंड्रेड परसेंट फिनिश करा और जब वो फाइनल्स हुए, जब बोर्ड एग्ज़ाम्स हुए, तो उसी सब्जेक्ट में मैंने you know same चीज़ें करके सेम प्रिपरेशन के साथ मैंने टॉपर को भी सरपास कर दिया। You know उस सब्जेक्ट में उसके नंबर कम आए और मेरे ज़्यादा आए। तो ये डिफरेंस कैसे हुआ? ये डिफरेंस ऐसे हुआ कि कुछ बच्चे जो हैं वो अपने टीचर से ही ट्यूशन पढ़ते हैं, है ना? तो कहीं ना कहीं वहाँ पे भी फेवर रहता है। उसमें मेरे को पता चला कि जो आज बता सकता हूँ ये बात, जैसे मान लो सौ नंबर का you know hundred marks का एक पेपर होता है, तो हंड्रेड मार्क्स का नहीं होता है, कुछ सेवेंटी मार्क्स के भी होते हैं और बाकी जो थर्टी परसेंट होता है वो आपको अपने स्कूल की तरफ से मिलता है। जैसे आपने प्रैक्टिकल फाइल सबमिट करी, आपका वाइवा हुआ, आपके जो you know school में जो आपकी परफॉर्मेंस रही प्रैक्टिकल एग्ज़ाम की, वहाँ पे थर्टी में से उसने thirty out of thirty teacher ने उस स्टूडेंट को तो टॉपर को तो दे दिए, मेरे को दे दिए बीस बाईस नंबर, है ना। और जो ये सेवेंटी मार्क्स का जो प्री बोर्ड हुआ था उसमें मेरे उससे ज़्यादा आने चाहिए थे, उससे थोड़े से कम कर दिए। तो हुआ क्या कि हंड्रेड में से जो उसके मार्क्स आए वो पंद्रह से बीस नंबर ज़्यादा आ गए टॉपर के और मेरे आ गए कम। तो ये पॉलिटिक्स होती है। तो गाइज ऐसा तो है नहीं, अब इस एग्जांपल से आप ये समझ सकते हैं कि ऐसा तो है नहीं कि मैंने आउटपुट अच्छा नहीं दिया या मैंने तैयारी कम करी, लेकिन कहीं ना कहीं मार्क्स कम रह गए ना। तो इसमें जो प्राइवेट स्कूल के कहीं ना कहीं जो टीचर होते हैं ना, और उनकी जो प्रॉब्लम होती है एक स्टूडेंट के साथ में कि उसको नंबर दे रहे हैं उसको नहीं देने, या फिर वो जब इस तरीके से बिहेव करने लगते हैं टीचर्स, तो कहीं ना कहीं आपके मार्क्स यहाँ पर कम हो जाते हैं। तो ऐसे तो आप फिर कितनी मर्जी मेहनत लगा लो, कितना मर्जी किताब को रट लो चाट लो, ऐसा तो कुछ होगा ही नहीं, आपके मार्क्स तब भी उससे कम रह जाएंगे, है ना। और कहीं ना कहीं कुछ टीचर्स डेफिनेटली ऐसे हैं प्राइवेट स्कूल्स के अंदर, मेरे एक्सपीरियंस से, जो कुछ बच्चों को बिल्कुल ही निगलेक्ट कर देते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी बात सिर्फ सामने वाले जो आपके बेंचेस पे बैठे हैं स्टूडेंट सिर्फ उन्हीं तक पहुंच रही है और पीछे तक पहुंच ही नहीं रही है, तो क्या आपने कभी भी उस टीचर ने कभी भी कोशिश करी उनको काउंसलिंग करने की? मैं आपको बताता हूँ, जब ये ट्यूशन वाली बात आती है, मैंने खुद देखा है कि कहीं ना कहीं तो मतलब फेवर होता है, क्योंकि मान लीजिए जिस स्टूडेंट से आपके पास पैसे आ रहे हैं उनका दिखाना भी तो पड़ेगा कि आप इस सब्जेक्ट में पास हो रहे हो।
सो, मतलब कहने का मतलब ये है और आपको क्या पता अच्छा हाँ अब ये भी बात आती है कि जब आपका मान लो बोर्ड एग्ज़ाम में भी जा रहा है पेपर या जो भी एग्जामिनर उसे चेक कर रहा है आपको क्या पता आपको क्या पता कि वो उसी सब्जेक्ट का एक्सपर्ट है या नहीं है जिसे बिठा रखा है वहाँ पे पेपर चेक करने के लिए। हालाँकि सीबीएसई जो बोर्ड है वो काफ़ी मतलब एक बहुत ही अच्छा बोर्ड है और पूरे इंडिया के एजुकेशन सिस्टम को कंट्रोल करता है और मुझे लगता है कि वहाँ पर तो डेफिनेटली ऐसा नहीं होगा, वहाँ पर तो ऑब्वियस ही बात है जो एक्सपर्ट होगा जिस सब्जेक्ट का उसी से पेपर चेक हो रहे होंगे। लेकिन कहीं ना कहीं कुछ अदर बोर्ड्स हैं, ऐसे भी बोर्ड हैं जहाँ पर बहुत सारे दिक्कतें चलती हैं, जिसको पता भी नहीं है वो किताब से आंसर पढ़ रहा है और किताब से आंसर पढ़ के अच्छा वो मैच करा वहीं पे, मतलब उसको पता भी नहीं है कि उसके पीछे का लॉजिक क्या है। तो ऐसा भी हो सकता है, परमिट भारत देश बहुत बड़ा है, ऐसा ज़रूर हो सकता है भैया टीचर्स कम हैं, चेकिंग करने वाले कम हैं और जो आंसर शीट आती हैं वो बहुत सारी आती हैं। तो भैया एक जने ने लिख लिया कि भाई इस क्वेश्चन का आंसर ये है, अगर वो मैच हुआ तो, तो मैं नंबर दूंगा, अगर वो मैच नहीं हुआ तो मैं नंबर नहीं दूंगा। तो आप ये लगा लो, अब आप क्यों डिमोटिवेट हो रहे हो? अगर आपके मार्क्स कम भी रह गए तो आप क्यों डिमोटिवेट हो रहे हो? आगे की लाइफ नहीं है क्या आगे, मतलब कुछ, अब मैं देखिए, मैं मतलब जो एक इजी वे आउट है, जैसे कि आपको अब ट्वेल्थ कर ली, उसके बाद आपने कॉलेज में एडमिशन ले लिया, कॉलेज में एडमिशन लेने के बाद में या तो आपने आगे जॉब करी या फिर आगे आपने एक पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स में एनरोलमेंट ले लिया, फिर उसके बाद आप देखोगे कि भाई आपको जॉब करनी है या क्या करना है, फिर आप वहाँ पर मेहनत करोगे। आप अगर ये सोच रहे हो कि भाई आज मेरा सेटबैक हो गया, मेरे आज कम नंबर आ गए, तो उससे वहाँ पर इफेक्ट पड़ेगा, यानी आपके आने वाले दस साल में इफेक्ट पड़ेगा, तो वो तभी फ़र्क पड़ सकता है जब आपके बोर्ड एग्जाम्स में नंबर कम रह गए हों, या फिर आप एक दूसरा अटैम्प्ट डेफिनेटली दो और दूसरे अटैम्प्ट में आप थोड़ा सा उससे ज़्यादा मेहनत करो। अगर आपके अच्छे मार्क्स आ गए, आपने वो जब एक बैरियर को क्रॉस कर लिया, टेंथ के बाद आप जब आप निकल गए, इलेवेंथ में आ गए, इलेवेंथ के बाद आप निकल गए, ट्वेल्थ में आ गए, आना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्रॉस करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब आपका वो काम हो जाएगा, आज नहीं हुआ तो अगले साल हो जाएगा, अगले साल नहीं हुआ तो उसके अगले साल हो जाएगा। तो आपको इससे चिंता करने वाली बात है नहीं, ना पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा चिंता करने वाली बात है। अगर किसी अदर पर्सन के बच्चे के ज़्यादा मार्क्स आ गए तो आप अपने घर में क्यों आग लगा रहे हो? आपको बल्कि ये मोटिवेट करना चाहिए कि ठीक है इस बार नहीं आए कोई बात नहीं, सीखने में मिला, समझ आया, पास हो गया, इसका मतलब क्या है कि हाँ पास हो चुका है, उसने उसको जितनी अंडरस्टैंडिंग थी उस सब्जेक्ट की उसके लिए वो मोर देन इनफ है। अगर आप ज़बरदस्ती you know ठूसने की कोशिश करोगे कि नहीं तू ला तू ला तू ला, अरे तो फिर ऐसे बात नहीं बनती है। हो सकता है उसका इंटरेस्ट एरिया बहुत अलग हो, जैसे मेरा इंटरेस्ट एरिया बहुत अलग था। हालांकि मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में इंजीनियरिंग में जो लिया, एडमिशन लिया, और जो मैं इलेक्ट्रॉनिक्स में करना चाहता था, अगर मैं खुद मैन्युफैक्चरिंग या खुद कोई अपना डिवाइस नहीं बना पा रहा हूँ तो आज का जो मेरा बिज़नेस है वो वो है जिसमें मैं इलेक्ट्रॉनिक्स के सामानों में ही डील कर रहा हूँ और बेसिकली वो मेरी सेल होती है, तो मुझे अच्छा लगता है, मेरा बिज़नेस चल रहा है, बिज़नेस रनिंग में आ चुका है, ग्रो कर रहा है, स्टार्टअप ग्रो कर रहा है। तो I am feeling very much satisfied rather than doing a job in a kind of a company where I am feeling kind of a you know suffocated, जहाँ पे मेरे को कंट्रोल करने के लिए मेरे ऊपर you know जहाँ पर मेरे ऊपर बहुत सारे मैनेजर्स बैठे हैं, बहुत सारे बॉसेस बैठे हैं जो मेरी मेहनत करने के बावजूद भी मुझे ऊपर नहीं आने दे रहे हैं। ऐसा आपके साथ ना हो, इसलिए आपकी सक्सेस अगर आप पा सकते हो तो अपनी मेहनत से पा सकते हो। अगर इस पर्टिकुलर टाइम पे अगर आपको सक्सेस नहीं मिल रही है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको लाइफ में आगे कभी सक्सेस नहीं मिलेगी। कहीं ना कहीं एक ऐसा पॉइंट ज़रूर आएगा जब आप, जब अभी चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं है, आपके रिजल्ट्स को कोई और कंट्रोल कर रहा है, लेकिन एक ऐसा टाइम ज़रूर आएगा जब आप आगे बढ़ोगे और कुछ चीज़ें आपके कंट्रोल में आने लगेंगी। तो गाइज़ आई होप आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि ये गाइज़ भारत देश है और यहाँ पे अगर बात कर रहे हैं is it all about marks, तो मैं कहूँगा कि अगर आपके मार्क्स आज कम भी रह गए हैं तो उससे घबराने वाली कोई बात नहीं है। खुश रहिए, आगे मेहनत कीजिए और वो बनने की कोशिश कीजिए जो आप बनना चाहते हैं। अब मैं बता देता हूँ मार्क्स की ज़रूरत सिर्फ कहाँ है। मार्क्स की ज़रूरत सिर्फ वहाँ है जहाँ पर आपको एक जगह पर छोड़ करके एक नई जगह में एंटर होना है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको कोई भी गवर्नमेंट जॉब करनी है, ठीक है, तो उसमें आपको मार्क्स की ज़रूरत है। अगर आपको किसी अच्छे कॉलेज में एडमिशन लेना है जहाँ पर रिक्वायरमेंट ही ये है कि भाई आपको एक अच्छे मार्क्स की ज़रूरत है, तो आपको वहाँ पर मार्क्स की ज़रूरत है, ठीक है। जहाँ उस, उस नंबर के अलावा, उस मार्क्स के अलावा काम ही नहीं हो सकता, तो सिर्फ वहाँ पर आपको मार्क्स की ज़रूरत है। अगर आपको मेडिकल में एडमिशन लेना है वहाँ पर मार्क्स की ज़रूरत है, है ना, इंजीनियरिंग में लेना है, कहीं पे भी लेना है, जहाँ पर आपको एक पर्टिकुलर जॉब करनी है वहाँ पर सिर्फ मार्क्स की ज़रूरत है। अगर आप ऑन दी अदर हैंड देखें, जब अगर आपको लाइफ में आपने ये सोचा हुआ है कि मेरे को अपना कोई बिज़नेस स्टार्ट करना है या अपना बिज़नेस करना है या फिर धंधा करना है, कहने वाली बात यह है, अगर आपका गोल वो है तो आपके अगर मार्क्स कम भी हों तब भी चलेगा। बहुत सारी ऐसी जॉब्स भी हैं आज की डेट में मार्केट में जहाँ पर मार्क्स की या फिर इतनी हायर क्वालिफिकेशन की ज़रूरत है ही नहीं। अगर आप ट्वेल्थ पास भी हो तो भी ऐसी करियर अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं जहाँ पर सिर्फ आपकी अगर कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी है, अगर आपकी एज उस बैंड में लाई करती है और अगर आपकी पर्सनालिटी अच्छी है, यानी अदर फैक्टर्स भी अगर आपके वर्क कर रहे हैं तो आपको बहुत अच्छी जॉब मिल सकती है और आप इतना पैसा कमा सकते हो जो कि एक पर्टिकुलर पीएचडी वाला पर्सन जिसने इतनी ज़्यादा पढ़ाई करी है वो भी नहीं कमा रहा। और ये एक प्रैक्टिकल बात है। तो यानी कहने का मतलब ये है कि डीमोटिवेट नहीं होना है, मोटिवेटेड रहना है और जो आपको करना है वो आज नहीं तो कल समय के साथ आपको पता लग जाएगा। अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप मुझे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए मेरे Instagram पेज को आप फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर आप मुझे अपने क्वेश्चंस भेज सकते हैं। हो सकता है फ्यूचर में मैं उन टॉपिक्स के ऊपर बात करूँ। और अगर आप काउंसलिंग चाहते हैं तो आप मुझे वहाँ Instagram पे मैसेज कर सकते हैं। I do one to one paid counselling, तो मैं वो भी आपकी मदद कर सकता हूँ। तो हम लोग आपस में बात करेंगे और आपकी अगर कोई भी पर्टिकुलर प्रॉब्लम है करियर से रिलेटेड तो हम लोग उस पर बात करके उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर कोई भी टॉपिक लेफ्ट हो गया हो मेरे से या कोई भी सिनारियो लेफ्ट हो गया हो तो आप मुझे कॉमेंट सेक्शन पर मेंशन कर सकते हैं। आगे आने वाली वीडियोज़ में हम लोग उसके ऊपर भी बात करेंगे। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Till then take care.